रहे हो, की कह रहे हो? इधर आओ, इधर आओ।
ਫਰਾਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਤੁਸੀਂ ਫਰਾਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ
हैं
ਗੱਲ
ਤਫਤੀਸ਼ੀ ਅਫਸਰ ਕੋਲ ਜਾਵੇਗਾ ਤਾਂ ਪੇਸ਼ ਕਰੇਗਾ ਨਾ।
ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ, ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ।
ਤਫਤੀਸ਼ੀ ਅਫਸਰ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਪੇਸ਼ ਹੁੰਦਾ, ਅਦਾਲਤ ਕੋਲ ਰਿਲੀਫ ਲੈ ਰਹੇ ਆ। ਜਾਵੇ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਪਰਚਾ ਹੈ ਅਗਰ ਸੱਚਾ ਹੈ ਅਦਾਲਤ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ, ਤੇਰੇ ਤੇ ਪਰਚਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਤੂੰ ਥਾਣੇ ਜਾਣਾ, ਪੇਸ਼ ਹੋਏਗਾ, ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਹੈ ਨਾ, ਪੇਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਚਲਾਨ ਹੋ ਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਦਾਲਤ ਕੋਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।
ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਵਾਉਣ।
ਉਹ ਅਦਾਲਤ ਜਾਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤਫਤੀਸ਼ੀ ਅਫਸਰ ਕੋਲੋਂ, ਪਹਿਲੇ ਲੱਗ ਵੀਲ ਚੇਅਰ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।
ਸੁਣ ਲਓ
ਕਿਹੜਾ ਤਫਤੀਸ਼ੀ ਹੈ?
ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਪਰਚਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਤੂੰ ਸਾਬਤ ਕਰ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਪਰਚਾ ਹੁੰਦਾ ਪਹਿਲੇ ਤਫਤੀਸ਼ੀ ਅਫਸਰ ਕੋਲ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਪੇਸ਼ ਹੋਵੇ ਹੈ।
सर, नवाज शरीफ क्यों नहीं आता? नवाज शरीफ क्यों नहीं आता फिर?
ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਸਜ਼ਾ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਗਿਆ।
ਕਾਹਦਾ ਜੇਲ੍ਹ? ਉਹ ਜ਼ਮਾਨਤ ਤੇ ਗਿਆ ਸਰ, ਸਟਾਂਪ 50 ਰੁਪਏ ਦਾ ਦੇ
ਕਿਹੜੀ जेल में रहा? ਕਿਹੜੀ जेल में गया?
4 3.5 ਸਾਲ ਉਹ ਰਿਹਾ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਗਿਆ?
ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਨੱਸੇ ਅਸੀਂ। 50 ਰੁਪਏ ਦਾ ਸਟਾਂਪ ਜ਼ਮਾਨਤ
3.5 साल नहीं रहा, 3.5 साल नहीं रहा सर।
ਜੇ ਕੇ ਤੇ ਗਿਆ ਨਾ, ਸਜ਼ਾ ਇਹ ਤਾਂ ਸਜ਼ਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਰਿਹਾ, ਕਦੀ ਵੀਲ ਚੇਅਰ ਤੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੀ ਕੁਛ ਕਰ ਜਾਂਦਾ, ਵਿੱਚ ਕੀ ਬੈਠਾ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ
ਉਹਦਾ ਜ਼ਮਾਨਤ ਤੇ ਗਿਆ, ਵਿੱਚ ਹੀ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਬੈਠਾ ਹੈ।
सेकंड, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, एक सेकंड
ਪੇਸ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ
ਯਾਰ ਅਦਾਲਤ,
ਅੱਗੇ आओ, एक सेकंड ਅੱਗੇ आओ यार।
क्या
बोले ना, बोले ना।
ਯਾਰ ਕਿਤਨੀ ਅਦਾਲਤ,
आपकी ये बात ठीक है कि खान साहब ने, आप कहते हैं कि वो पेश नहीं होते, उनको
पेश होने के लिए जितने पर्चे उनके ऊपर हैं उनको चाहिए, जो पर्चे जो इलाकों में हो रहे हैं, थानों में हो रहे हैं, वहां पे पेश होना चाहिए तफ्तीशी अफसर।
हाँ, अब हो रहे, अब इस्लामाबाद भी कभी जाते, कभी लाहौर हाई कोर्ट पे भी।
अदालत में जा रहे हैं ना, उधर नहीं, थाने में नहीं जा रहे हैं।
नहीं, अदालत में नहीं,
अदालत बुलाती है तो जाते हैं
ओ भाई
थाने में क्या करने जाना है? अदालत में जाना है। आप मुझे ये बताएं, आप मुझे
जाना, क्यों नहीं जा रहा?
भाई, बंदा फारिग हो
बताएं, 20 रुपए का रोटी हो गई है, किसका कसूर है?
इमरान खान का कसूर है।
क्यों इमरान का क्यों कसूर है?
3 साल जो आया उसने सारा बेड़ा गर्क कर दिया मुल्क का।
अच्छा, 3 ਸਾਲਾਂ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ 30 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ,
इमरान के दौर में आटा क्या किलो था?
है
35 ਸਾਲ ਤੋਂ
आगे आ जाए
जब इमरान खान आया उस वक्त आटे का क्या रेट था?
हैं
इमरान खान जब आया उस वक्त आटे का क्या रेट था? 35 रुपया था, 140 रुपया किलो आ गया था।
इमरान।
140 ਰੁਪਏ ਕਿਹੜੇ ਦੌਰ ਦੀ ਗੱਲ?
हाँ है, ऐसी साबित कर रहे हैं, 2018 तो पहले 140 रुपया है।
सर मुझे ये बताएं, आप मेरी बात सुने, मैं इसका जवाब देने लगा, मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, मेरी बात सुने।
हाँ है सी 78 रुपए, 78 रुपए लीटर पेट्रोल है सी,
नवाज शरीफ इमरान के आने से पहले आटे का क्या रेट था?
35 रुपए किलो।
जरदारी के आने से पहले आटे का क्या रेट था? मुशर्रफ दौर में क्या था?
उससे पहले छोड़ो, या अभी की बात करो ना, जो इमरान खान छोड़े ना उस वक्त 30-35 रुपए, अभी की बात करें ना, इमरान खान कब छोड़ के गया कितने रुपए का था?
उससे पहले क्यों छोड़ें?
65 रुपए था,
अच्छा
65 रुपए था ना, तो आप कितने रुपए?
ठीक है, अब 170।
ਉਹ ਪੈਟਰੋਲ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਆਟੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਂਦੇ।
व्यूअर्स, ये आपने अवामी राय सुन ली है। बात ये है कि अल्लाह हम सब के हाल पे रहम करे और हमें अक्ल व शऊर अता कर दे और हमें ये समझ आ जाए कि हम कहाँ खड़े थे, कहाँ मूव कर चुके हैं। और last but not the least, जो सबसे अहम बात है कि हमारे अंदर यूनिटी आ जाए। जब तक यूनिटी नहीं आएगी हम कोई कंसेंसस डेवलप नहीं कर सकेंगे। जब तक कंसेंसस डेवलप नहीं होगा मुल्क जो है वो सही ट्रैक पे नहीं आएगा। ये है पॉइंट। और इस वक्त यूनिटी दूर दूर तक नज़र नहीं आ रही। यूनिटी का मतलब है आप एक पॉलिसी बनाते हो, फिर उसके साथ आप जुड़ जाते हो, फिर चाहे आप ओपोजिशन में हो, चाहे आप हुकूमत में हो, चाहे आप ब्यूरोक्रेट्स हो, आप चाहे किसी भी इदारे से आपका ताल्लुक हो, फिर उस पॉलिसी को आप आगे लेके चलते हो। लेकिन इस वक्त एक चूचों का मुरब्बा बना हुआ है और समझ ही नहीं आ रही कि मामला कहाँ से कहाँ जा रहे हैं।
या नैब का चेयरमैन है, उसकी सैलरी कितनी है? 17.5 लाख रुपए। उसका महीने का तेल कितना फ्री है? 650 रुपए ले।
वो आपकी खिदमत भी तो कर रहा है।
क्या खिदमत कर रहा है?
करप्ट।
करप्ट अनासिर को पकड़ता है।
खिदमत बोलते हो, इसको खिदमत बोलते हो। एक मस्जिद अल्लाह का घर है, उसको बिल नहीं अदा करो तो इसने भी बिल का आके तारे काटते हैं, तो वो उसकी तो तारे कोई नहीं काटता, क्योंकि उसका हर चीज़ फ्री है। क्यों फ्री है? किस लिए फ्री है? क्या काम करता है वो? हमारे लिए करता है। हमारे पास दौलत है, हमारे वो करप्शन
वो करप्शन नहीं पकड़ते नैब के चेयरमैन साहब,
वो पकड़ते नहीं है, जेब में डालते हैं। आपके पास है ना 400 करोड़, 500 करोड़, 300 करोड़ मुझे दो, एक मिनट, 300 करोड़ मुझे दो, 300 करोड़ मुझे दो, तुम्हारी करप्शन खत्म। आप कह रही है पुल नवाज शरीफ ने बनवाया, शहबाज शरीफ ने बनवाया। हमारे घर में 1500 है ना, तो हम 1500 से अपना घर चलाते हैं, ठीक है। तो उसका मतलब ये नहीं कि आप 3000 रुपये उधारा लेके पहले हम आगे जाके चीज़ें ले लें, ये बात गलत है, ये राइट नहीं है। आपके घर 1500 पड़ा है, उस 1500 का सामान ले जाके किसी गैर मज़हब या फ़रौन या किसी से जाके पैसे उठा के चीज़ें नहीं बनाए। चीज़ें बनाने का मतलब उनका अपना ज़ाती मफादात था, उसके पीछे पाकिस्तान का कोई फ़ायदा नहीं था। 500 अरब रुपए का मंसूबा बढ़ रहा है, 300 अरब जेब में, 200 अरब उधर लगा रहे हैं। ये कहाँ?
ये आपको इमरान खान गलत बातें सिखा गया, उन्हें लिए लूट लिया, ऐसे कर लिया, वैसे कर लिया।
ना ना, जो बात करता है ना कि इमरान खान गलत है, वो साबित करके दिखाए, सबूत कर, एक मिनट, सबूत करके दिखाओ। आप एक मीडिया पे हो, आप एक एंकर हो, आप मुझे सबूत करके दिखाओ।
ये तो मैं वही कह रहा हूँ ना, अगर उन्होंने चोरी चकारी की होती, एक सेकंड, अगर उन्होंने चोरी चकारी की होती तो खान साहब उन्हें अंदर करते, खान साहब उनके खिलाफ सबूत लाते। 3.75
था।
अच्छा,
ये दूसरे मुल्क जो उनके बाप मुल्क है ना, उनके बाप मुल्क है ना, वो निकाल लिया। उन्होंने कहा अब्बू जी, अब्बू ये डंडा निकाल दो, इनको जाने दो।
नहीं, सवाल अब इधर आ गया। आपने कहा उसने 200 अरब रख लिया, उसने 300 अरब रख लिया, उसने 50 करोड़ रख लिया। ये वो बातें जो खान साहब ने बकौल PDM के कंटेनर पे चढ़ के की, जब इक्तदार में है तब भी की। अगर वो कहते हैं मैं चोरी की होती तो आज हमें अदालत इस तरह बेगुनाह साबित करती। वो तो कहते हैं अदालत ने कहा कि इन्होंने चोरी नहीं की।
119 पर्चे के 15,000 खान साहब के ऊपर, उनमें से एक भी सबूत है किसी के पास कि गलत है? अगर कोई सबूत करता है तो उन्होंने क्या कहा?
खाना काबा के मॉडल की घड़ी नहीं बेची।
उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने मीडिया पे बैठ के, सोशल मीडिया पे बैठ के ये कहा था, अगर मुझे एक पर्चे में भी ये गलत साबित कर दे तो मैं लिख के दूंगा कि मैं पाकिस्तान की हुकूमत नहीं करूंगा, ना पाकिस्तान में रहूंगा।
अफसर को जाएगा तो साबित करेंगे ना।
ठीक है जी व्यूअर्स, जब भी मेरे जहन में ये बात आती है कि रोटी बंदा खा जाती है, यकीन करें रूह कांपती है और दिल तड़पता भी, और ਜਿਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਚੀਕਾਂ ਵੀ ਮਾਰਦਾ कि रोटी बंदा खा जाती है। और इस सारी जो पूरी दुनिया में इस वक्त हम देखते हैं ना, एक भाग दौड़ लगी है, इसके पीछे सोल फैक्टर रोटी है। यानी और अगर हम इसको हेगल के कॉन्टेक्स्ट में भी देखें कि बात यह है कि इस वक्त दुनिया में जितने भी बड़े रेवोल्यूशन आए हैं ना, एक नज़रिया ये भी, अगर हम कार्ल मार्क्स का नज़रिया ले लें, वो ये कहते हैं कि economy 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 is one of the most important factors that has changed the course of history, that has changed the history of the world. और इकोनॉमी का मतलब है आपने अपनी बेसिक नेसेसिटीज़ को ईजिली अवेलेबल करना है, यानी उसको ईजिली हासिल करना है। और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो बेसिक नेसेसिटी है वो आपकी फूड है, आपकी किचन बास्केट है। और उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है बिलखुसूस बर्रे सगीर पाक हिंद में या दीगर ममालिक में भी, वो रोटी है। ठीक है जी। लेकिन रोटी ज़रूई मुल्क होने के बावजूद ਸਾਡੇ ਹੱਥ नहीं आ रही, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਪਰ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ तो उड़ती जा रही है, तो मजदूर पीछे आम बंदा जाता जा रहा है। तो इसलिए आज का प्रोग्राम का थीम भी यही है कि मैं यहाँ पे आया हूँ। इस वक्त जो लाहौर में मुत्तहिदा नान एसोसिएशन के सदर हैं आफ्ताब गिल साहब, मोहम्मद आफ्ताब गिल साहब, उनसे हम ये पूछेंगे कि सर क्या वजह है कि रोटी की कीमतें बढ़ रही हैं। अभी हाल ही में 16 रुपये थी, 20 हो गई हैं। अब नान की भी आवाज़ें आ रही कि जी नान 35 में जा रहा है। बम्पर क्रॉप भी होती है, ज़रूई मुल्क भी है, फिर भी हम इंपोर्ट करते हैं गंदम। ये वजह क्या है कि रोटी क्यों महंगी हो रही है? ये अब हमें ये बेहतर गिल साहब, सारी मैं एक तमहीद बांधी है। मकसद ये है कि रोटी हर बंदे की नीड है। आपने जी कब्र में जाके कब्र की मिट्टी का जब ज़रा जाएगा ना, तब ये पेट की मेरे या आपके हमारी आग बुझती है, वरना नहीं बुझती। We need bread, we need roti basically. लेकिन रोटी हमारे काबू नहीं आ रही, क्या वजह क्या है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल भाई, आपकी तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया।
आपकी मोहब्बत।
सर, मसला ये रोटी कभी भी महंगी नहीं हुई। ये मैं आपको टेक्निकल बात बताऊं, रोटी महंगी इसलिए होती है कि जब आटा महंगा होता है, जब गैस महंगी होती है, जब तंदूर वाले की ज़रूरियात ज़िंदगी की तमाम चीज़ें महंगी होती हैं।
ठीक है, ठीक है।
अभी आप आटे की बात करें तो इस गवर्नमेंट के आने से पहले 630 रुपये का 10 किलो का थैला था। ये गवर्नमेंट आई, इन्होंने 1160 रुपये का कर दिया 10 किलो का थैला। फिर उन्होंने किया जी कि हम फ्री आटा बांट रहे हैं। अब फ्री आटे का जो आलम आपके सामने हुआ है, जितने लोग मरे हैं, वो तंदूर वाले के लिए नहीं था।